क्या पवन की तरह ही खेसारी लाल यादव भी जब हिंदी गाना गाएंगे तो उन्हीं की तरह शानदार और सबसे हिट गाना होगा? आइए चलिए इस पे कुछ बातें कर लेते हैं। वैसे आजकल खेसारी के फैंस के बीच ये बहुत ही हॉट टॉपिक है कि उनके सुपरस्टार खेसारी लाल यादव हो सकता है जल्द ही हिंदी गाना गाएं और वो भी पवन सिंह की तरह एक हिंदी गाना लेकर आए। वैसे पवन सिंह का जल्द ही दूसरा गाना आने वाला है, लेकिन खेसारी लाल यादव का पहला गाना आएगा। और खेसारी लाल यादव ने इसके लिए पूरी तरह से कमर भी कस ली है, पोस्टर भी ला रहे हैं और उसे जल्द ही एक ऐसे यूट्यूब चैनल पर रिलीज़ किया जाएगा जो कि हिंदी हो। जी हाँ, यहाँ पर हम भले ही ना चाहें फिर भी लोग कमरिया हिला रही है से तो इसका कंपेयर करेंगे ही करेंगे और खेसारी लाल यादव के गाने का कंपेयर जमकर होगा। वैसे आपको बता दें कि खेसारी कुछ भी करते हैं तो उसका कंपेयर पवन सिंह से इसलिए होता है क्योंकि पवन सिंह उनके सबसे बड़े कॉम्पिटिटर हैं और इसका कारण कुछ नहीं है। और वैसे भी कंपटीशन होना लाजमी है। अगर आप किसी क्षेत्र में हैं और उस क्षेत्र में आपका कॉम्पिटिटर कोई नहीं है तो उस क्षेत्र में आप कुछ नया नहीं कर सकते। वैसे शायद ही खेसारी हिंदी गानों के लिए सोचते, लेकिन अब पवन का गाना आ गया है तो खेसारी का आना तो बनता ही है। फिर लोगों को एक मौका मिलेगा इन्हें कंपेयर करने का, फिर लोगों को मिलेगा कि किसका गाना बेहतर है किसका गाना नहीं। ये बात अलग है कि कंपैरिजन नहीं होना चाहिए। अगर कंपैरिजन होता है तो फिर ये बातें थोड़ी सी बेमानी लगती हैं, लेकिन कंपटीशन होना चाहिए। अगर कंपटीशन नहीं हुआ तो आपको परिणाम कभी पता नहीं चलेगा। तो हम यहाँ पवन और खेसारी का कंपैरिजन नहीं करेंगे, लेकिन कंपटीशन में जो नतीजे आएंगे हम आपको ज़रूर बताएंगे। आपको किसके गाने का इंतज़ार है, पवन के दूसरे HINDI SONG का या खेसारी के पहले HINDI SONG का? ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।